Hello friends, welcome back to my channel craft and creations by Sonia Anand. आज की वीडियो में आपके साथ कलर कोन बनाने का प्रोसीजर शेयर करूंगी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कंटेनर में थोड़ा टैल्कम पाउडर लेंगे। पाउडर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें थोड़ा acrylic colour ऐड करेंगे। कलर की क्वांटिटी इतनी हो कि पेस्ट ना ज़्यादा थिक हो ना ज़्यादा लूज़ हो। इसमें कलर को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। इसकी सही कंसिस्टेंसी मिलने तक इसको मिक्स करेंगे। हम यहाँ ग्रीन कलर के अलग अलग 3 शेड्स के कोन बनाएंगे। मैंने कई वीडियोस में डिज़ाइनिंग के लिए कोन बनाए हैं, कभी प्लांट वाइन्स के लिए तो कभी एम्बोस्ड या पफी डॉट्स बनाने के लिए। कोन बनाने के लिए या तो आप ट्यूब कलर्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ट्यूब कलर्स नहीं लेना चाहते तो सेम इफ़ेक्ट आप नॉर्मल कलर से भी दे सकते हैं। यहाँ बाकी के 2 शेड्स के लिए एक साइड ब्लैक और एक कॉर्नर में थोड़ा येलो मिक्स किया है। इससे इसमें थोड़ा ग्रेडियंट इफेक्ट भी आएगा। कलर पेस्ट के बाद अब हम कोन बनाएंगे। इसे बनाने के लिए हम कोई प्लास्टिक शीट लेंगे। जैसे मेरे पास ये बिंदी स्टिकर्स हैं जो ख़त्म होने वाले हैं, तो आज हम यहाँ इसी पैकेट से कोन बनाएंगे। आप इसकी बजाय कोई पैकिंग पेपर भी ले सकते हैं। कोन बनाने के लिए इसे थोड़ा हल्के हाथ से होल्ड करेंगे और रोल करेंगे। बैक साइड से कोन की मोटाई को एडजस्ट करेंगे। ऊपर से टिप को भी हल्के हाथ से पकड़ना है। हम इस स्टेप पे भी कोन की मोटाई को एडजस्ट कर सकते हैं। और अब कोन को रोल करते जाएंगे। अब इसमें सबसे पहले टिप पे टेप लगाएंगे। टेप को हम हल्के हाथ से लगाएंगे। कोन की टिप बिल्कुल पॉइंटेड होनी चाहिए। अब कोन में आउटर एजेस पे टेप लगा के इसे पैक करते जाएंगे। कोन के एजेस पे हम टेप के पीसेस लगाएंगे। एक साथ बड़ी टेप यूज़ करने से कोन ख़राब हो सकता है।
ये हमारा कोन रेडी है। अब हम इसमें कलर फिल करेंगे। कलर फिल करने के बाद ही टिप को कट करेंगे। हम इस कोन को दो तरीके से पैक कर सकते हैं, एक टेप लगा के और दूसरा रबर बैंड से। अगर हम ट्यूब कलर यूज़ करते हैं तो उसकी क्वांटिटी काफ़ी कम होती है। अब ये कोन यूज़ करके हम कम टाइम में कोई भी मनचाहा डिज़ाइन बना सकते हैं। इस वीडियो में दिखाए 4 प्रोजेक्ट में से मैंने 2 में एक्रेलिक ट्यूब कलर और 2 में घर पे बने कलर कोन यूज़ किए हैं। रेफरेंस के लिए इन वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिए हैं। डिज़ाइन बनाते वक्त आप टिप को जितना चाहें उतना कट कर सकते हैं। अगर बारीक डिज़ाइन चाहिए तो कम और मोटा डिज़ाइन चाहिए तो थोड़ा सा ज़्यादा कट करेंगे। कौन से डिज़ाइन बना के अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसे ट्राई करें और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। वीडियो रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स का आंसर करती हूँ। वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपने मेरा चैनल Subscribe कर लिया है तो thank you so much, और अगर करने वाले हैं तो एडवांस में thank you. Video को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Hit the bell icon for getting notifications of upcoming videos. Thanks for watching.
Subscribe for more videos.